ओम शांति। आज दिनांक 25 जुलाई 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो शिक्षाएँ दी, उनका मनन करेंगे। बाबा बोले, मीठे बच्चे, पवित्रता का कंगन बांधो तो तुम्हें राज तिलक मिल जाएगा। पावन बनने की प्रतिज्ञा करो। पवित्रता का कंगन बांधो तो तुम्हें राज तिलक मिल जाएगा। पावन बनने की प्रतिज्ञा करो। पतित पावन पिता, ज्ञान का सागर, संगम युग पर आते हैं। हम बच्चों को पवित्रता की प्रतिज्ञा कराते हैं कि इस एक अंतिम जन्म पवित्र बनो। तुम पवित्र बनकर ही पवित्र दुनिया के मालिक बन सकते हो। अर्थात पावन बनकर ही तुम्हें पावन दुनिया का राज तिलक मिलेगा। अब तक तुम बच्चे पतित कलयुगी दुनिया में थे। अब तुम संगम युग पर पिता परमात्मा की संतान बने। तो पिता परमात्मा माना सतयुग का रचयिता। तो उसकी संतान बने तो वर्षे में सतयुग की राजा ही मिलेगी। तो राजाई का तिलक लगाया नहीं जाता, मांगा नहीं जाता। वह तो ज्ञान के आधार पर, याद के आधार पर, पवित्रता की प्रतिज्ञा के आधार पर स्वतः ही लग जाता है। हम गायन भी गाते थे, पतित पावन आओ, हम बच्चों को पावन सुख की दुनिया में ले जाओ। तो वही कलयुग का अंत, सतयुग का आदि का समय है संगम युग। जब बाबा हमें ज्ञान देते कि तुम पतित भ्रष्टाचारी बन गए थे, अब तुम्हें श्रेष्ठाचारी बनना है तो पावन बनने की प्रतिज्ञा करो। बाबा कहते प्रतिज्ञा अक्षर कहने में आता है, पर बात है ज्ञान की, क्योंकि तुम ज्ञान के गुह्य राज द्वारा कर्म अकर्म विकर्म को समझते हो, तो तुम प्रतिज्ञा कर पावन बनते हो, तो पावन दुनिया के मालिक अर्थात पावन दुनिया के मालिक बनने का राज तिलक तुम्हें लग जाता है। प्रश्न किया बाबा ने, तुम बच्चों को अभी किस बंधन में बंधना है? तुम बच्चों को अभी किस बंधन में बंधना है? उत्तर में बाबा कहते, बाप को याद करने का बंधन।
इस बंधन में बंधने से बाबा कहते तुम्हारे विकर्म विनाश हो जाएंगे और आगे विकर्म करने से बच जाएंगे, आत्मा पावन बन जाएगी। इसीलिए बाबा कहते तुमको पहले पहले यह समझना चाहिए कि राखी बंधन क्या है। यह है पवित्रता की निशानी। तुम इस काम महाशत्रु पर जीत पाते हो और पवित्र बनते हो, जिसका आधार बाबा कहते मुझे याद करते रहो। याद का बंधन बढ़ाते चलो, कड़ा करते चलो, क्योंकि जन्म जन्मांतर के जो पापों का बोझा सिर पर है वह बाप ही आकर समझाते हैं कि सतयुग से त्रेता तक तुम पवित्र थे, पवित्र स्वराज्य था। वह कैसे स्वराज्य पाया, यह ड्रामा चक्र में इस रीति से फिरता है। पतित पावन बाप आकर सबको कहते हैं पवित्र बनो, योगी बनो। जो ब्रह्मा मुख वंशावली बच्चे होते हैं वे गृहस्थ व्यवहार में रहकर कमल फूल समान पवित्र रहते हैं, एक बाप को याद करते हैं। बाबा कहते वही बच्चे सतयुग में ऊंच पद पाते हैं। पाँच हजार वर्ष पहले भी ऐसा हुआ था और अब भी ऐसा होना है। तो यही बंधन में बंध जाना है, एक पिता परमात्मा की याद की लगन में मगन रहना है और खुद को पावन बनाने की, पवित्र बनाने की प्रतिज्ञा करना है। अगला प्रश्न किया बाबा ने, भक्ति मार्ग का फैशन क्या है? भक्ति मार्ग का फैशन क्या है? उत्तर में बाबा कहते बर्थडे, जयंती आदि मनाना यह भक्ति मार्ग का फैशन है, परंतु इससे फायदा कुछ भी नहीं, क्योंकि जिनकी जयंती मनाते हैं उनको यथार्थ रीति जानते भी नहीं है। अर्थात सत्यता को कोई जानता नहीं, रियलिटी को कोई जानता नहीं। यह दुनिया घोर अंधकार में डूब जाती है। जब संगम युग पर बाबा आकर रियलिटी का ज्ञान देते हैं, बाबा कहते रियल में जो होता है उनका फिर यादगार मनाया जाता है। जैसे कृष्ण जयंती हो गई, फिर बाद में बैठकर मनाते हैं। यादगार अथवा बर्थडे मनाना यह तो भक्ति मार्ग में फैशन हो गया है। इससे कुछ फायदा नहीं होता, सिर्फ खर्चा होता है, समय व्यर्थ जाता है। क्योंकि बर्थडे मनाते हैं, जयंती मनाते हैं, पर उसका यथार्थ अर्थ नहीं जानते।
बाबा कहते शिवरात्रि व कृष्ण जयंती का अर्थ भी नहीं समझते, मनाते हैं। यदि रियलिटी नहीं पता तो कुछ फायदा नहीं है। अनरियलिटी से नुकसान ही होता है। यह है सब झूठी दुनिया। राखी उत्सव भी झूठा मनाते हैं। वास्तव में है पवित्रता की बात। पवित्रता की ही प्रतिज्ञा की जाती है। यह तो अभी संगम युग पर शुरू होता है। पहले तो यह तुम बच्चे भी नहीं जानते थे कि पतित पावन कौन है, वह कैसे आकर पवित्रता की राखी बांधते हैं। तुम तो तुम कभी पतित नहीं बनना। तुम भी सबको यही कहते हो कि आज से यह प्रतिज्ञा करो, हम पावन बनेंगे और पावन बनाकर बाप के स्वराज्य की स्थापना करेंगे। पावन जरूर बनेंगे, पतित बनाने वाला रावण, रावण की सेना हमें तंग करती है। तो अब तुम बच्चे पवित्रता की प्रतिज्ञा कर, एक बाप की याद की लगन में मगन रहकर अपने विकर्मों का विनाश कर पावन बनते हो और पवित्र दुनिया की स्थापना करते हो, तो पवित्रता का तुम्हें राज तिलक मिल जाता है। अभी तुम जानते हो लक्ष्मी नारायण ने यह राज्य कैसे प्राप्त किया। उनकी महिमा में है सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, संपूर्ण निर्विकारी, मर्यादा पुरुषोत्तम, संपूर्ण अहिंसक। तो बाबा कहते हैं पतित पावन बाप पतित दुनिया को पावन कैसे बनाते हैं। यह बैठ अभी संगम युग पर तुम बच्चों को समझाता हूँ। राखी भी पवित्रता की बांधी जाती है, वंदे मातरम कहा जाता है। कन्या भी माता बनती है। यहाँ कन्या, माता, पुरुष सब पतित से पावन बनते हैं। पतित पावन बाप आकर पवित्रता की प्रतिज्ञा कराते हैं, कहते हैं मन मना भव, पवित्र बन और मुझे याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे। तुम्हारे विकर्म विनाश होने का और कोई उपाय नहीं है। सजाएं खाएंगे तो राजाई पद नहीं मिलेगा। जो योग में रहते हैं, विकर्माजीत बनते हैं, वही विकर्माजीत राजा बनेंगे। विकर्माजीत का संवत बाबा कहते 2500 वर्ष तक है।
एक से पच्चीस सौ वर्ष तक विकर्माजीत का संवत चलता है, फिर विक्रम राजा का संवत पच्चीस सौ से पांच हजार वर्ष तक चलता है। मनुष्य संवत को नहीं जानते। विकर्माजीत बादशाही सतयुग से त्रेता तक चलती है, उनको फिर लाखों वर्ष दे दिए हैं और विक्रम संवत को दो हजार वर्ष दे दिए हैं। वास्तव में आधा आधा होना चाहिए। यह सब बातें समझने की हैं। पहली बात है पतित पावन कौन है। पतित मनुष्य ही उनको याद करते हैं, पावन याद नहीं करते। वहां है ही सुख, तो कोई बाबा को याद नहीं करते। वरदान दिया बाबा ने। वरदान में बाबा कहते नॉलेज की शक्ति द्वारा कर्मेंद्रियों पर शासन करने वाले सफल स्वराज्य अधिकारी भव। नॉलेज की शक्ति द्वारा कर्मेंद्रियों पर शासन करने वाले सफल स्वराज्य अधिकारी भव। बाबा आकर संगम युग पर हमें स्मृति दिलाते कि तुम एक आत्मा निराकार हो, इस देह को चलाने वाली रथी हो। तुम आत्माएं खुद को भूलने के कारण तुम्हारी शक्ति खत्म हो गई है। अब तुम इन कर्मेंद्रियों के वश होकर इनकी इच्छा मनोकामना पूर्ण करते हो, तो तुम और ही पतित बनते जाते हो, और ही शक्तिहीन बनते जाते हो, गिरते ही जाते हो। तो बाबा आता है संगम युग पर, हम बच्चों को यथार्थ नॉलेज देता है। उसी नॉलेज के आधार पर बाबा कहते तुम रोज अपने को आत्मा समझते हो और आत्मा की शक्ति बढ़ती जाती है, तो तुम सर्व कर्मेंद्रियों पर राज्य करते हो, अर्थात स्वराज्य अधिकारी बनते हो। इसीलिए बाबा कहते तुम सफल स्वराज्य अधिकारी कहलाते हो। रोज अपने सहयोगी सर्व कर्मचारियों की दरबार लगाते हो और चेक कर अपनी कमी कमजोरियों को दूर करते हो। इसी आधार पर बाबा कहते तुम सफल स्वराज्य अधिकारी बनते हो। तो बाबा कहते रोज अपने सहयोगी सर्व कर्मचारियों की दरबार लगाओ और चेक करो कि कोई भी कर्मेंद्री व कर्मचारी से बार-बार गलती तो नहीं होती है, क्योंकि गलत कार्य करते करते संस्कार पक्के हो जाते हैं। इसलिए नॉलेज की शक्ति से चेक करने के साथ साथ चेंज कर दो, तब कहेंगे सफल स्वराज्य अधिकारी। ऐसे स्वराज्य चलाने वाले में जो सफल रहते हैं, उनसे बाबा कहते उनसे संपर्क में आने वाली सर्व आत्माएं संतुष्ट रहती हैं, वे सर्व की शुक्रिया के पात्र बन जाते हैं।
अच्छा, ओम शांति।
स्लोगन में बाबा कहते हर समय करण करावनहार बाप याद रहे तो मैं पन का अभिमान आ नहीं सकता। हर समय करण करावनहार बाप याद रहे तो मैं पन का अभिमान आ नहीं सकता। यह जो जन्म मिला मर जीवा ब्राह्मण जन्म, सेवा अर्थ प्राप्त हुआ, जिसमें करावनहार बाप की श्रीमत अनुसार हम निमित्त होकर कर्म करते हैं। तो हर कर्म सेवा अर्थ होता है, ट्रस्टी होकर होता है। तो मैं पन और अभिमान से हम मुक्त न्यारे और एक बाप के प्यारे रहते हैं। अच्छा, ओम शांति।